नमस्कार, एक बार फिर से हम स्वागत करते हैं आपका अपने unique online guru चैनल में। मित्रों, आज हम लोग बात करने वाले हैं किसके बारे में, एक स्पेशल protocol होता है जिसका नाम है gophar. क्या नाम है? जिसका नाम है gophar protocol. इसका इस, ये स्पेशल protocol होता है, ये स्पेशल वे में यूज किया जाता है। मैं आप लोगों को बता दूं कि आप लोग अगर protocol की वीडियो नहीं देखे हैं, टाइप्स ऑफ protocol की वीडियो नहीं देखे हैं, तो भाई फटाफट ऐसा करो, फटाफट जाकर के प्लेलिस्ट में इंटरनेट के ऑप्शन से आप जाकर के फटाफट पहले वो वीडियो देख लो, फिर उसके बाद इस वीडियो को देखो, तब ये समझ में आएगा। ठीक है, protocol को हम लोग क्या कहते हैं पता है आप लोगों को? protocol को हम लोग कहते हैं सेट ऑफ रूल्स। तो उसी protocol का दो पार्ट होता है, एक स्टैंडर्ड होता है, एक प्रोप्राइटरी होता है। तो स्टैंडर्ड protocol का ये होता है एक पार्ट, ध्यान से हमारी बात को समझ लीजिए। और इसी gophar protocol की पूरी डिटेल्स में हम लोग बात करने वाले हैं दोस्तों इसी वीडियो में, तो आप लोग आखिरी, आखिरी वीडियो तक बने रहिएगा दोस्तों। तो मैं बात कर रहा हूं ratnakar upadhyay और आप देख रहे हैं uniqueonlineguru चैनल। तो मित्रों कुछ हम लोग अच्छा सीखते हैं। देखिए, हम लोग बात करने वाले हैं gophar protocol के बारे में। किसके बारे में बात करने वाले हैं? gophar protocol के बारे में बात करने वाले हैं। मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बता दिया है कि protocol मींस क्या होता है, सेट ऑफ रूल्स। क्या होता है? सेट ऑफ रूल्स होता है। यानी मतलब क्या होता है कि जैसे मान लीजिए हमारे जीवन में कुछ क्या होते हैं, रूल्स रेगुलेशंस होते हैं, हमारे ट्रैफिक के कुछ होते हैं, उसी तरीके से हमारे इंटरनेट के भी क्या होते हैं, कुछ रूल्स रेगुलेशन होते हैं। तो gophar की अगर मैं बात करूं तो एक छोटा सा डिफिनेशन मैंने यहां पे लिख भी दिया है जिसको आप लोग नोट भी कर सकते हो। The gopher protocol is a communication protocol designed. ये क्या है? कम्युनिकेशन protocol है। ये डिजाइन हुआ है किसके बारे में? वितरित यानी डिस्ट्रीब्यूटिंग, सर्चिंग मतलब खोजना, और रिट्रीविंग मतलब क्या होता है? पुनरावृत्ति। क्या होता है? पुनर्प्राप्त डॉक्यूमेंट इन द इंटरनेट। मैं बात करूं अगर इसकी gophar की, तो ये क्या करता है? ये कम्युनिकेशन के लिए डिजाइंड किया गया है। किसके लिए डिजाइन किया गया है ये? ये हमारा कम्युनिकेशन के लिए डिजाइन किया गया है। ये विस्तृत करता है, खोजता है और क्या करता है? पुनर्प्राप्त करता है दोस्तों। तो ये आप लोग बिल्कुल इसी तीन वर्ड को याद करके रखिएगा, डिस्ट्रीब्यूटिंग, सर्चिंग और रिट्रीविंग। सिर्फ तीन वर्ड आप याद करके रखिए। मैं गारंटी के साथ कर रहा हूं, कभी भी आप लोग किसी भी लेवल का एग्जाम देने जा रहे हो, किसी भी लेवल का एग्जाम देने जा रहे हो, तो मात्र इस छोटे से तीन वर्ड से पूरा gophar protocol को आप लोग डिस्क्राइब कर सकते हो। हम लोग gophar protocol को एक लैंग्वेज में और कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं हम लोग देखते हैं। जैसे हम बात करें अगर gophar protocol की तो कहते हैं टेक्स्ट या बाइनरी फाइलों को। क्या क्या, ध्यान से हमारी बात सुनिए, टेक्स्ट या बाइनरी फाइलों को ये व्यवस्थित करता है। क्या करता है ये? टेक्स्ट या बाइनरी फाइलों को व्यवस्थित करता है। तो ये हमारा दोस्तों है gopher protocol, जिसकी मैंने बात आपको बता दी। इसको मैंने बताया था protocol के दो पार्ट्स होते हैं, पहला स्टैंडर्ड, दूसरा प्रोप्राइटरी। तो स्टैंडर्ड का है एक पार्ट है जो कि आप लोगों को एक एक टॉपिक वाइज वीडियो मिलता जा रहा है, मिलता जा रहा है और मिलता जाएगा। तो दोस्तों आप लोग, अगर आप लोगों को इस वीडियो में कोई सुझाव देना है तो एक बार आप लोग कमेंट जरूर करेंगे, हम आपके कमेंट का वेट करते हैं। कमेंट जैसे ही आपका आएगा मैं उसका रिप्लाई दूंगा और उसी के अकॉर्डिंग हम लोग वीडियो को बनाते हैं दोस्तों, ठीक है। तो आप लोगों को अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो आप लोग एक बार लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद अगर आप लोगों को ये वीडियो कोई सुझाव देना तो आप लोग कमेंट करिए। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।